शार्य होगा पलकी राजवीर को एक देखकर जलेस जे हाँ दोस्तों कुंडली भागी के आने वाले धमाकेदार एपिसोड में जब शार्य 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 को कहेगा क्या भी प्लीज मुझे तुम से कोई बात नहीं करनी है तुम मेरे सामने से चली जाओ तब य तेरे लायक है ही नहीं और किसी भी इंसान की जो रिस्पेक्ट नहीं करता वो इंसान भी किसी के लायक नहीं होता जैसे शार्य अगर शार्य शार्य तेरे रिस्पेक्ट नहीं करता तो समझ जाना की शार्य तुम्हारे लायक नहीं है जैसे उनकर तब शनाय को काफी बड़ पछे लेगी और कीचन के आखरी दिवाल को टच कर लेगी तब एर राजविर अपने कद्मों को आगे बढ़ाते हुए apply के साइने किचन पर हाथ रख देगा और राजविर तभी पलकी को कायेगा तुम्हारे गालों की लाली और तुम्हारे लहराते बाल और तुम्हारी आखे कि ये सब बताती है और पता है तुम्हें कि ये सब क्या होता है और कब होता है जब किसी को किसी से प्यार होता है ये सुनकर तभी पलकी राजविर के प्यार मे गिर जाएगी और पीछे से तभी शौरे पलकी राजविर को एक होते हुए देख लेगा और पलकी को राजविर के प्यार में डूपते हुए देखेगा जिसे देखकर शौरे को काफी ज़ादा जले सी होगी और मन में राजविर के लिए गुस्ता आएगा जहाँ पर जब प पलकी शौरे के बारे में ना बता कर राजविर को काएगी कुछ नहीं अभी चलो चलो किचन में मुझे खाना बनाना है तुम यहाँ पर हो अगर आखी मा ने देख लिया और तुमारी मासी प्रिता ने देख लिया तो क्या कहेंगी जाओ अभी यह सब करने का सही टाइम नही और शौरे तभी पलकी को देखने लगेगा और आप भविश्य में किसकी जोड़ी बनते हुए देखना चाहते हैं पलकी राजविर की क्या फिर शौरे पलकी की हमें कमेंट में सब्सक्राइब करें